हाय दोस्तों, नमस्कार, मैं हूं Neeraj rai, स्वागत है आपका Pharmahuts में। आज के वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं मस्कुलर पेन के बारे में और बैक एक के बारे में, यानी पीठ में अगर आपको दर्द होता है और आपको नॉर्मली मस्कुलर पेन है बॉडी में कहीं भी, तो वहाँ पे कौन सी medicine यूज़ कर सकते हैं, आज की वीडियो में हम लोग डिटेल में बात करने वाले हैं। दोस्तों, मस्कुलर पेन या बैक एक की अगर मैं बात करूँ तो, या फिर आपके बॉडी में कहीं भी पेन हो रहा है, उसका कुछ विशेष रीज़न होता है, कुछ कारण होता है। एक नॉर्मल सा रीज़न मैं आपको बताऊँ कि तो या तो हम बहुत ज़्यादा कोई काम कर लेते हैं या फिर हम बिल्कुल भी काम नहीं करते, तो ऐसे में आपको मस्कुलर पेन हो सकता है, बैक एक की समस्या आ सकती है। आप हमेशा बैठे रहते हैं या हमेशा लेटे रहते हैं, एक्सरसाइज नहीं करते हैं, तो ये सारी चीज़ें जो है वो ट्रिगर करती हैं आपके मस्कुलर पेन को। आगे बढ़ते हैं थोड़ा सा और बात करते हैं कि मस्कुलर पेन होता क्या है। तो अगर आपको बॉडी के किसी भी मांसपेशी में दर्द हो रहा है तो उसको हम लोग मस्कुलर पेन कहते हैं। बैक एक का मतलब होता है पीठ में दर्द होना। पीठ में किसी भी तरह से आपको दर्द हो रहा है, खास करके लंबर एरिया में लोगों को ज़्यादा दर्द होता है, यानी कि कमर की एरिया में, यानी लोअर बैक में ज़्यादा दर्द होता है, जहाँ पर आप अभी यहाँ पे देख रहे हैं हाथ लगा हुआ है ना ये। इसके अलावा दोस्तों स्पाइनल पेन भी हो सकता है ये, तो स्पाइनल पेन जो है वो एक न्यूरोपैथिक पेन हो जाता है, वो एक दूसरा दूसरे पेन की कैटेगरी में आता है, जैसे साइटिका की प्रॉब्लम आती है। अभी बात करें इसके काजेज़ के बारे में कि क्या रीज़न होते हैं, तो पहला रीज़न यहाँ पे होता है हैवी एक्सरसाइज। कई बार जब लोग जिम जाते हैं तो वो ज़रूरत से ज़्यादा एक्सरसाइज करते हैं, जिसकी वजह से उनको मस्कुलर पेन की समस्या आती है। अगर जोर लग गया है कमर के साइड में तो वहाँ पर भी दर्द होता है, पीठ में भी दर्द होता है। इसके अलावा खिंचाव के कारण भी ऐसा हो सकता है, जैसे जब कोई एक्सरसाइज करता है तो उसमें भी खिंचाव आता है, या फिर जैसे मोच आना, आप जैसे चल रहे हैं और ऊंचे नीचे पड़ गए तो मोच आ जाती है, तो उस कंडीशन में भी आपको मस्कुलर पेन हो सकता है। इसके अलावा कई बार देखा गया है हमारा न्यूट्रिशन सही नहीं होता, मल्टीविटामिन्स कम होते हैं, जैसे विटामिन बी के जो भाग होते हैं, vitamin B one, B two, B B three, B six, इस तरह के, बी ट्वेल्व जो विटामिन्स हैं वो कम हो जाते हैं। इसके अलावा मिनरल्स कम हो जाते हैं, उनकी डिफिशियंसी हो जाती है, जैसे कैल्शियम की, पोटेशियम की, फास्फोरस की। तो इन सब की जब आ, हमारे बॉडी के अंदर में कमी हो जाती है तो ऐसे में मस्कुलर पेन होना स्वाभाविक बात है, क्योंकि इन ये सभी न्यूट्रिएंट्स हैं और आपको ठीक ठाक रखने में सहायता करते हैं। इसके अलावा दोस्तों किसी भी पेशेंट के अंदर में अगर स्पाइन फ्रैक्चर होता है तो ऐसे में भी उसको बॉडी में दर्द हो सकता है। खास करके बॉडी में क्या उसको स्पाइन एरिया में दर्द होता है, यानी कि आपको पीठ में दर्द होता है। इसके अलावा डिस्क प्रोलैप्स की समस्या होती है, डिस्क अपने जगह से डिसलोकलाइज हो गई है या फिर दब गई है, तो उसकी वजह से भी आपको मस्कुलर पेन होता है। खास करके वो मस्कुलर पेन नहीं होता, एक्चुअली वो बैक एक की समस्या में आता है, यानी आपको पीठ में दर्द होता है।
इसके अलावा दोस्तों साइटिका में लोअर बैक एक होता है, यानी कि साइटिका की जो समस्या होती है उसमें सियाटिक नर्व यहाँ पे से जाती है, ठीक है, तो पैरों से होते हुए, तो अगर वो आपकी हड्डियों से दब जाती है तो साइटिका की समस्या आती है। और साइटिका की समस्या की वजह से भी आपको पीठ में दर्द होना, कमर में बहुत तेज़ दर्द होना, पैरों में दर्द होना, ये सारी समस्या आती है। ये न्यूरोपैथिक पेन होता है, इसके लिए अलग प्रकार की दवाई दी जाती है। आप साइन और सिम्टम्स की बात करें तो इसके कोई भी साइन एंड सिम्टम वैसे नहीं होते हैं, बस आपको पेन होगा या तो बैक में, या तो नेक में, या तो फुट में, यानी पैर में या तो होगा, गर्दन में होगा, या फिर आपको पीठ में दर्द होगा। कुछ इंस्ट्रक्शंस आपको दिए जाते हैं, उसको आपको फॉलो करने होते हैं, वो इंस्ट्रक्शन पर आपको ज़रूर ध्यान देना है। सबसे पहले तो आपको रेस्ट करना है। अगर आपको कमर दर्द, आपको स्पाइनल पेन है, आपको लोअर बैक एक है, आपको किसी भी प्रकार का मसल सिक है, तो ऐसे में आप उसका यूज़ कम करें, आप रेस्ट करें। ज़्यादातर रेस्ट करने से आपको जो स्पाइन है उसको राहत मिलेगी, बाकी की मसल्स को राहत मिलेगी। इसके अलावा दोस्तों आप फिजियोथेरेपिस्ट के पास जा सकते हैं, फिजियोथेरेपी करा सकते हैं और स्प्लिंट यूज़ कर सकते हैं, यानी कि लंबर बेल्ट आती है, आप उसको यूज़ कर सकते हैं। अगर ये सही नहीं होता इससे, तब आपको medicines दी जाती हैं। कौन सी medicines दी जाती हैं? तो यहाँ पे हम लोग यूज़ करते हैं N S A I Ds, non steroidal anti inflammatory medicines आपको दी जाती हैं, जिसमें तीन medicine मैं आपको बताऊंगा, तीनों में से आप एक ले सकते हैं। चाहे तो आइबुप्रोफेन चार सौ एम जी ले सकते हैं, एस ओ एस दी जाती है यानी जब भी ज़रूरत हो। इसके अलावा आप दे सकते हैं जीरोडाल सी आर। जीरोडॉल के अंदर एसिक्लोफिनेक होता है और सी आर मतलब कंट्रोल रिलीज, और इसको दिन में एक बार लेना होता है। दो सौ एम जी की टैबलेट आती है और आपको मसल्स पेन में बहुत सहायता करती है। इसके अलावा आप ले सकते हैं इटोरिकॉक्सिब। इटोरिकॉक्सिब एक बहुत अच्छी medicine होती है मसल्स के लिए, लेकिन ये सारी जो है एन एस ए I Ds हैं तो उतना फ़ायदा तो कर दी हैं, लेकिन इनके अपने साइड इफेक्ट होते हैं। नब्बे एम जी की, नाइन्टी एम जी की टैबलेट आती है, आप इसे ओ डी ले सकते हैं, एक बार ले सकते हैं। इनके साथ में यानी तीनों में से एक लेना है और इसके साथ में आपको एक टैबलेट और लेना है जो कि दिन भर में एक बार आप ले सकते हैं, और ये है मेगा न्यूरॉन पीजी। खास करके मेगा न्यूरॉन जो होती है वो एक तरह से आप कह सकते हो सप्लीमेंट की तरह काम करती है। इसके अंदर में mecobalamin, pyridoxine, folic acid and fenpotiamine, sorry benfotiamine होता है और साथ में प्रीगाबालिन होता है। यानी कुल मिला के ये आपके के न्यूरॉन्स को मजबूत करती है, आपके तंत्रिकाओं को मजबूत करती है, ताकि उनकी उनकी कमजोरी की वजह से जो आपको दर्द हो रहा है वो ठीक हो पाए। तो आप मेगा न्यूरॉन यूज कर सकते हैं, मेगा न्यूरॉन पीजी। बाकी सेम कॉम्बिनेशन की आप कोई दूसरी medicine भी ले सकते हैं। तो दोस्तों ये था आज का वीडियो जिसमें हम लोगों ने बात किया मस्कुलर पेन और बैक एक के बारे में, खास करके लोअर बैक एक के बारे में। वीडियो आपको इन्फॉर्मेटिव लगा हो, अच्छा लगा हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके वीडियो को लाइक करिएगा, दोस्तों के पास जरूर शेयर करिएगा। दोस्तों आप हमें हेल्थ मुखिया चैनल पर सब्सक्राइब कर सकते हैं, वहां पर हम लोग इस तरह के और वीडियोज लाते रहते हैं। पूरा वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।